हाई फ्रेंड्स मैं मनिस पांडे मैं अपने चैनल UiPath RP में आपका स्वागत करता हूँ आज हम सीखेंगे Excel Automation में Set Range Color के बारे में Set Range Color का यूज करते हैं हम Cell का जो Background Color है उसको Change करने के लिए तो आज हम सीखेंगे How to Change the Background Color of Excel, Cell and Range in UiPath चलिए पहले मैं आपको एक Demo दिखाएता हूँ, चलिए, तो मैंने यहाँ पर एक Project बना रखा है मैं इसको Run करता हूँ, तो यह क्या करेगा, Excel File Open करेगा और जो हमने Range वहाँ पर टाला हुआ है लाइक A1 to G1, तो वो हमने A1 to G1 सिफ Heading के लिए राल रखा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Color हो गया है चलिए मैं आपको दिखाएता हूँ, फाइल को Open करके, जिस पर मैंने Color Apply किया है तो आपने अभी देखा, पहले यहाँ पर कोई Color नहीं था, अभी हमने A1 to G1 में आप देख सकते हैं कि इसमें Light Green Color अप्लाई हो चुका है इसका Background Color चेंज हो गया है, अगर आप चाहते हो कि यह Item Type है, इसका पूरा यहां से यहां तक, पूरा का पूरा Column का Data, इसका Background Color हो जाए, लाइक सेम जैसे आप यहां पर चाते हैं, और आप Yellow Color या कोई भी Color यहां से आप चूज करते हैं, उसका Background Color चेंज करते हैं, तो सेम ऐसे ही आप, Ui Path में भी Activity का Use करके, आप इसका Sale या Range का Background Color चेंज कर सकते हैं, चलिए, इसको हम सेफ करते हैं, और एक Excel Application Scope लेंगे, क्योंकि हम Excel पर काम करने वाले हैं, चलिए इसको Right Click करके, हम Start as a Note करते हैं, इसका नाम चेंज करते हैं, Fill, Sell, Color, यहां पर आपको Excel File का Path देना है, Full Path, चलिए इसको हम Select करते हैं, Fill, Excel, Sell, Color, इसको Open कर लेते हैं, तो जिस Excel File पर आपको काम करना है, जिसमे Color आपको Change करना है, इस फाइल को यहां पर Excel Applications Scope का यूज करका आपको आपको इसको Select कर लेना है, जो Next है, अब हमें उस Excel File में जो Data है, Like A1 to G1 उसका Background Color चेंज करना है, तो Color चेंज करने के लिए, UI Path में एक Activity है, Set Range Color, चलिए इसको हम Drag & Drop करते हैं, यहां रखते हैं, अब आप यहां देख सकते हैं, Right Side में, यहां लिखा हुआ है Color, Range, Seat Name, तो आपका Data कौन से Seat में है, वो Seat Name आपको यहां डालना है, तो By Default यहां पे Seat 1 डला हुआ है, और हम देखते हैं, Excel File जो हम पास कर रहे हैं, उसमें Seat का नाम क्या है, Seat का नाम Seat 1 ही है, और Range हम यहां से Choose कर लेंगे, हमारा A1 to G1 है, तो यहां पे हम Range चेंज कर देते हैं, G1 और यहां पे है Color, Color के लिए यहां पे लिखा हुआ है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहां लिखा हुआ है The System.DrawingDrawColor for the Specified Fill, जो भी हम Color यहां पे Specify करेंगे, वह System.Drawing.Color का यूज करेगा, और यहां पे Excel File में Color Set करेगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक Variable क्रेट करेंगे, Ctrl-K प्रेस करेंगे, और यहां पे लिखेंगे Color, एंटर प्रेस करेंगे, तो जैसे आप Color यहां पे Variable क्रेट करते हो, और हम यहां पे Variables में जाकर देखते हैं, तो यहां पे आप देख सकते हो, इसका Variable Type जो है यह Color हो गया है, आपने देखा यहां Variable Type System.Drawing.Color है, अब हमें क्या करना है, यह देखना है कि Excel File में जो हमें Color Apply करना है, वो क्या है, मान लेंजिए हमें Light Blue Color करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे Color में जाके, Last में यहां आपको बताता हूं सही से इस पे Click करना है, और यहां पे आपको लिखना है Color Dot, जैसे आप dot करोगे, यहाँ पर list of color का नाम यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, तो हमें यहाँ पर चाहिए color light blue color, चलिए, ऐसे आपको select कर लेना है color.light blue और ok प्रेस कर देना है, अब इसको हम run कर सकते हैं, चलिए run करते हैं, अभी यहाँ पर light green color apply है इस seat पर, चलिए, अब हम देखते हैं, यहाँ पर आपने देखा, अभी इसका color light blue color हो गया, अगर आप चाहते हैं, यहाँ Excel फाइल में, country जो B1 से B23 तक का data, जो background color है, green color में हो जाए, चलिए, यहाँ पर हम जाते हैं, range select करते हैं, B12, B23, और यहाँ पर हम change करते हैं, green, तो हमने यहाँ पर लिख दिया, color.green, चलिए, इसको हम run करते हैं, अभी यहाँ पर कोई background color नहीं है, आपने यहाँ देखा, अभी आपके सामने, B12, B23, जो range हमने apply किया है, उसका color, background color change हो गया, और green color apply हो गया, आप चाहते हैं, किसे B1 का color change हो, country यहाँ पर लिखा हुआ है, उसका color change हो, तो भी आप कर सकते हैं, आपको just यहाँ B1 लिखना है, और यहाँ पर, जो भी color आपको डालना है, आप यहाँ पर डाल सकते हैं, apply कर कर सकते हैं, चलिए यहाँ पर विसको करते हैं, light, light, pink करते हैं, चलिए और ok करते हैं, चलिए run कर देखते हैं, तो आप यहाँ देखो कि country में अभी green color है, अभी जैसे run होगा, यहाँ पर pink color apply हो चुका है, तो इस तरह से आप excel file में cell या range का background color आप change कर सकते हैं, तो अगर आपको यह video अच्छा लगे, तो please like किजिए और subscribe किजिए मैं चैनल को, thank you so much friends, thank you for watching this video,